हेलो डॉक्टर्स कैसे आप सभी मैं लाया हूँ आपके लिए इस वीडियो में पी वाई क्यू सीरीज और इस सीरीज में मैं आपको 1000 प्लस कोशन पढ़ाने वाला हूँ जो सारे कोशन प्रिवेश एर एक्जाम में आ चुके हैं हैं जो इससे पहले आपके नीट जो था इससे पहले आपके एक्जाम होते थे या इसी कोशन को पढ़ने से आपको सलेक्शन हो जाएगा लेकिन यह जो कोशन है आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं ताकि आपको यह कोशन प्रिवेश भी कोशन जो हैं सारे कोशन कहां से आते हैं यहां पर देख सकते हैं कि यह कॉशन आपका कितनी बार रिपीट हो चुका है तो ऐसे ही इसमें वीडियो आपको जितने भी कोशन है सारे कि वो होंगे जो बहुत ही बार रिपीट हुए हैं और इस सारे के सारे कोशन आपके NCIT में से हैं एक भी कोशन ऐसा नहीं है जो NCIT से बाहर हो तो वीडियो के अंद तक जरूर बने रहना आपसे यह कह सकता हम पूरे दावे के साथ इस वीडियो को परणने के बद इसीरी एंजिनिंग में use किया जाता है किसलिए क eight in a fragment की एव जोड़ सकता है यह गल्त बात है क्यों कि वन रहे बता चैकि जो जोड़ने का काम होता है इसका काम क्या होता है काट नहीं का तो यह क्या है कट dna at specific basisट थेकरहता है है आई रिपीट इट फिर दूसरा क्या है कट डिए ने एट वेरिबल साइट की अलगला साइट पर से काटता है ऐसा नहीं है कहां से काटेगा काटता तो है लेकिन इट कट एट सिपेसिफिक बेस सेक्वेंज ठीक है नेक्स कोशन में बढ़ते हैं आपका एंजाइम रिक्वार्ड फोर पॉलीमरे चेंड रिक्षन आपकी पॉलीमरे चेंड रिक्षन है जिसमें कॉपी तयार की जाती है लाखो मिलियंस ओप कॉपीज और प्रिपेड विद धा है करता है फैंक पॉलीमरे जो है यह इसमें कॉपि करने में हैल करता है लोनिंग में एल्प करता है उड़ थर्मस एकव éénटिकस से जाएटिक अनॐ कि के लिए यूज किया गया कि इसका जेनेटिकर इंजिनेर बैक्टिरिया नेक्स्ट है जल जली करेंगे सारे कोशन ताकि आप कम टाइम में बहुत ज्यादा कोशन अटेम्ट कर सकें जिकरा बीटी इसे पॉपलर बीटी कॉटन बिरिंजल बीटी जो है इसका फुल फॉर्म क्य यह बैसिलर त्यूजनिस नेक्स्ट है दा एंजाइम यूज इन पॉलीमरेज चेंड रेक्शन इस यह कौन सा एंजाइम है जो पॉलीमरेज चेंडेक्शन में गया है अभी बताया था आपको टैक पॉलीमरेज धरमस एक टेकर से जो निगाल लगया था आपका और यह जो यूज होता है आपका पॉलीमरेज चेंडेक्शन में नेक्स्ट है आपका इलिउशन, इलिउशन क्या होता है आपका इलिउशन होता है आपका cutting out of separated band of DNA from agrogel, कि जो agrogel है उसमें से जो cuted है जो DNA से टेंड है उनको अलग करना, क्या कहलाएगा? इलिउशन कहता है उसमें से को बहार निकालना यह आपकी जैल एक्ट्रोसिस जो प्रियोसेस है NCRT में उसी के नीचे यह आपकी लाइन वहां आपको मिलेगी मैं आपसे फिर दुवारा यह कह रहा हूं कि जो NCRT है बहुत ही important हैं जितने भी question है सारे के सारे NCRT में हैं one by one टेक-Polymerase is used in the polymerase chain action because तो यहां पर यह question है कही बार अलग अलग तरीके से repeat कि आय जाता है कि टेक-Polymerase जो है इसका इस्तमार PCR में किया जाता है यह क्यों है क्या है इसके जो rate है वो faster है ऐसा भी नहीं है कि एक'स इंजाइम है आफ़ियर पर Kiva alco किvery क्योंकि आपकी जो पौली 2 एंडेक्शन है हाइप टेगशर पर इसको क्या जाता है… तो वहाँ पर क्या रहता है स्टेवल सेह तो इसी लिए इसका यूज क्या जाता है next question अपका the first type to restriction endonuclease discovered जो इसका नाम क्या है जो diversity DNA को काटता है क्या नाम हिन्द 2 ये आपका हिन्द 2 की ग bigger हैं ये आपका सबसे पहला discovered restriction endonuclease enzyme है जो diversity DNA 네 उगाटता है specific site where ये ये भी काहले है цийती है next question है आपका कि जो जीन तयार किये गए हैं artificially उनको इंजेक्ट करना प्लांट में निमल में या किसी बी आ उनिज्में तो एक प्रोशेस होती है तो ये किरा है कि कौन सा मैथड है जिसका इसनुगाइब प्लांट में जीन एजट करने के लिए नहीं किया जाता है यूज नहीं किया जाता तो Biolistic method का किया जाता है, Agro-Vectom to Meditation इसका भी किया जाता है, Viruses का भी inject करने में किया जाता है Micro injection जो method है, इससे gene transfer किया जाता है, लेकिन animal में किया जाता है तो यह point यहाँ पर क्या हो गया, गलत हो गया, यही इसका क्या है, answer है Next question है आपका, कि यह PCR के बारे में है, question है यहाँ पर मैं बता जाता हूँ को, जो PCR है तो PCR जो है polymer chain reaction उसमें तीन step होती है, आपकी कौन-कौन सी denaturation, annuling और extension तो यह अलग अलग temperature पर होती है, तो उसके लिए यहाँ पर temperature दे रखा है, कि जो step first है denaturation वो इतने temperature पर होती है, 95-98 degree Celsius step B जो है आपकी annuling वो 55 degree Celsius होती है, step C होती है, आपकी 72 degree Celsius अब मैं यहाँ पर बात कहना चाहूँगा, कि यह जरूरी नहीं है, कि यह इतने ही temperature पर यहाँ पर रखा यह fix है, क्योंकि यह आपको सब जिगे अलग अलग मिलेगा, लेकिन लग भग इतना ही मिलेगा, क्योंकि आपको यहाँ पर 55 दिख रहा है, यह 52 मिलेगा आपको, यह 72 है, जो 95 दिख रहा है, आपको यह हो सकता है, आपको 92 मिले, तो यह लगवक क्या है, ठीक है, तो इस तरह के question भी आपको ध्यान देने है, तो इसका answer क्या हो जाएगा, इसका answer है, हमारे पास 1, 3 और 3 और 3 और 3 पॉइंट क्या है, इसके ठीक है, नेक्स question, यह फिर एक डाइ anti-biotic resistance gene, क्या होते हैं, आपके anti-biotic resistance gene नहीं होते हैं, sorry, वो तो क्या होते हैं, आपके AMPR और TETR, यहाँ इस डाइगराम आपके आएगा, एक ही जगे पर बी की जगे पाएगा, आपका, एक जगे पाएगा, आपका बाम H1 और बी की जगे पाएगा, आपका, साल 1, next question, the process of separation purification expressed protein before marketing is called, यह करा है कि जो आपने जो प्रोटीन तयार की है, उसको प्यॉर करके, मार्कीट में उसको आप transfer कर रहे हो, तो उसके लिए आप उसको प्यॉर करना, separate करना, उसकी डिजाट बल्दी बनाना, क्या कलाएगा, डाउन स्ट्रेमिंग प्रोसेस कहलाता है, क्या कलाता इस चेप्टर में क्या है, यह last definition है वहाँ पर, DNA fragment separated on agrogel, can we visualize after staining, यह करा है जो DNA fragment है, जो अलग किया था, agrogel में से, उनको हम देख सकते हैं, किस solution में, इथिडियम ब्रोम आइडी यह, आपका बहुत important question है, सारा कि सारा किसमें से है, पूरा NCRT में आपको यह मिल जाएगा, वार वार NCRT कहे रहा हूँ, इसका मतलब सारे क सारे क सारे कोशन NCRT में है, अगर आपको यकिन ना हो, तो जितने भी कोशन है, इस वीडियो में, आप करीब 70-80 कोशन पढ़ेंगे, तो सारे क सारे आपको NCRT में मिलेंगे, और जो मेरी सीरीज है, जिसे मैं आपको 1000 पलस को उज़ करके, उसमें पाइप लगी होती है, सिटायल टेंक, उसका उसका किसलिए होता है, ताकि इसमें O2 सप्लाई हो सके, तो यहां पर आपका option क्या है, आप सन देखेंगे, तो यह करा है, availability of oxygen throughout the process की, बायरेक्टर में जो प्रोसेस हो रही है, जो chemical process हो रही है, उसमें पू जोइन किया जाता है, किस के द्वारा, जोइन करने का काम किसका है, आपका लाइगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे प्रिजर्वेशन भी क्यों है क्योंकि जो आपने ठर किया है उसको करेम कि वह खराब ना हो तो आपका क्या नहीं है कि dat रुट पूलोविंग इंड अनिकलेज के इंड ये एकेज़ंपल कौन सा है सबसे पहले i have आपका यहां पर अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोस्टन बढ़ते हैं आपका बना टाइम वेस्ट किये हुए अगर आप अपना यह चेप्टर पढ़ेंगे बाय टेक्नोलजी इंड इस प्रिंसिपल उसमें यह आपको लेप्ट साइड में अपर पोर्शन पे यह आपका टॉपिक मल जाएगा जैल एक्ट्रोफोरेसिश इसमें से बहुत कोशन बनते हैं तो इसको एक बार जरूर पढ़ लेना नेक्स्ट है यहाँ पे आपका विच आपदा फोलोविंग इज नोट करेक्टली मैच्ड फोर और निजम एंड इटस सेल वाल कि कौन सा है जो इन वेसे मैच नहीं होता है सैल वाल के एकॉडरियर जो है उसकी सैल वाल की सैल tääल सेट कि जिसको कॉल्ऄ सरा है करता है चाइब मैं इन इहां पुछा कि यहां पर यह जो आपको दिख रहा है उसमें यह एक प्रिटरूफेरी जो डिएग्रेमीं identify कौनसे option है जो इसमें से correctly ठीक है तो यहां पर यह किया रहा है ORI original restriction नहीं बिल्कुल गलत है क्योंकि ORI से यहां पर original नहीं होता क्या होता है origin होता है origin original नहीं होता रॉप से किया रहा है reduced automatic pressure बिल्कुल गलत है हिंद थर्ड इको अर्वन इस लेक्टवल मारकर यह भी नहीं है तो यह क्या है आपका ampr and ttr antibiotic resistance gene बिल्कुल ठीक है जो आपके ampr और ttr हैं यह क्या है a antibiotic resistance gene है यह आपको याद होना बहुत जरूरी है क्योंकि इस topic मेंसे आपके कई बार question पूछे जाते हैं और यह जो आपका chapter है biotechnology जो आपकी unit है इसमें दो chapter है और इन दोनों chapter मेंसे आपके करिए 4 to 5 question हर बार नीट इसमेंसे पूछता है तो आपका question क्या है which one is true statement regarding DNA polymerase used in PCR कि कौन statement ठीक है PCR को लेकर यह करा it is used to like it introduced DNA in recipient cell कि इसका यूज क्या जाता है जो DNA उसको inject करना recipient cell में नहीं its service selectable marker ये भी गलत है it is isolated from virus ये भी गलत है ये क्योंको mechanism है इसको isolate नहीं किया ये करा it remains active at high temperature ये बिल्कुल ठीक है अब ये आपने पीछे question में पड़ा था तो ये क्या है ये high temperature पे react कर सकता है active है मतलब ये क्या है thermostable होता है ये question यहाँ ठीक है next है आपका whole transformation transformation के लिए micro particles coated with DNA to be bombarded with gene gun जो आपका gene gun method होता है जिसके अंदर gene को डालके किसमें इंजेक्ट किया जाता हो cell में host भी कौन किसमें डालते हैं plant में तो ये कराई कौन जो जीन गन है बाइस्टिक जीन गन में थड़ है तो उसमें जीन गन हो किससे बनी हुई रहती है आपके आप सब लेका पड़ा है गोल एंट टंगस्टन तो यह बिल्कुल भी भूल नहीं सकते तो गोल टंगस्टन से जीन गन बनी हुई रहती है नेक्स्ट कोशन है आपका दिर्05 ए रेस्टिक्षन एंड नीखर डर गलिएज काल ए को आर वन वट डज कोवादी कोवाद तो कोवादीम होगा आपका कोल जीन होगा यह के व जीन है और को से DNA के जो कटेड़ फ्रेगमेंट हैं उनको सेबट करने के लिए और बेसिज आप दियर मॉलिकूल साइज तो किसमें उसके जाता है इसका जेल लेक्ट्रोपोरिसिस टेक्निक में किया जाता है नेक्स सेथो से जोड़ना ये जाता है बेस्ट रहा है कौन सा में धड़ है सबीछ बिच वना दूए उठ गॉह इंट इन चारों में से कौन है इसमें यूज़ करें ने गॉरम प्लांट में डाला जाता है तो क्रॉप प्लांट जो है प्लांट वहां पे आपका एक है वेक्टिरियम कौन सा एग्रोपीरियम यूमिफिस्यान तो इ ह wyk को से हैं आपके एंपी और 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 च व्यक्रबार बता दिआ लिए जो लिंकिंग में पाता कोंग तो ये जो लेंगेंग और ने काम है जोडने का कि एंड निकली तरने का है तो नेस्ट क्या है कोपी तयार करने का है तो नेक्स कॉच्चेन आपका की which of the which of these mostly widely using genetic engineering कौन सा है जो इन सब में से ज़्यादा इस्तुमाल के जाता है किस में genetic engineering में यह क्या है आपका प्लाजमेड है प्लाजमेड का यूज क्या जाता है उसमें gene cloning के लिए प्लाजमेड आप E. coli तो next question है आपको यहाँ पे RNA interference मतलब RNAi is essential फोर्दा किसके लिए ज़रूरी है यह cell के defense के लिए ज़रूरी है genetically modified crop can be produced by genetically modified crop क्योंसी होती है कि genetically इनके द्वारे ऐसी त्यार के वही crop जिसमें ability हो कि वह disease resistant हो high drought और salt temperature को जेल सके तो उसके लिए कि किस से produce की जा सकती है recommend DNA technology यह बिल्कुल आपको फस्ट ऑप्शन ठीक है recommend DNA technology मतलब genetic engineering यह application हो गया by technology का agriculture department which of the following genes do not occur naturally in living organism कौन से जीन है जो नेश्रली अकर नहीं करता है living organism BT gene है RNAi है crygene निकाला था यह क्या है endogenous cytoplasmine की यह वहां पर नहीं होता है next question है आपका adenosine DNAs ADA could be permanently cure if gene isolated bone marrow producing ADA introduced to cell यहां पर यहां पर question पड़ा होगा ADA deficiency disease जिसमें क्या यूज क्या गया था सबसे पहले 4 year old गर जो थी उसके body mentally cure करना है तो कौन सा method इस्तेमाल किया जाता है कि जो gene है उसका introduction gene का induction cell के अंदर का अर्ली embryonic stage में early embryonic stage में अगर gene का induction करा दिया तो यह पर्मनेंट है वरना तो इस disease का इलाज नहीं है तो आप सका option क्या हो जाएगा इस में first हो जाएगा बहुत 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 important question है आपका next है आपका the protein product of the following detox generally cry 1ac cry 2ab are responsible for कि जो cry 1ac cry 2ab है यह क्या है कौन से जो हैं आपके insects हैं जिनको मारने में यह यूज करिए किया जाते हैं जिनका किया जाता कि इसको मारने के लिए ball bombs इनको कितम करने के लिए cry 1ac cry 2ab gene responsible होते हैं इनको control next है आपका bt toxin is bt toxin is a intracellular crystalline protein जो क्या करता है insect को मारने का काम करता है तो bt toxin क्या है intracellular crystalline protein होती है next है आपका bt toxin is harmful to insect like तो bt toxin है किस तरह के insect के लिए harmful होता है लेपिड आप टेरेंस जैसे कि टवयको बड़ वाम या आमी वाम पॉलेप टेरेंस बीटल्स टेप टेरेंस फ्लाइजन मोस्कीटो यह इन सभी के लिए क्या है harmful है इन इंसेक्ट को खतम करता है और जो क्रॉप है क्रॉप प्लांट उसको प्रोटेक्ट करता है इंसेक्ट टोक्सिशन इन सब के लिए किया है harmful हाई इंके लिए डेंजर होता है नेक्स्ट है आपका जैनेटिकटली मोडिफायट ब्रिंजल इनडिया उसमें कीड़े जल्दी लग जाते इंक्तों खराब कर देते हैं तो इसलिए GMO मतलब genetically modified जो बनाया उस मेकनिम से किसलिए बनाया गया वह इंसेक्ट रेइस्टेंट ताकि उसको इंसेक्ट खा नहीं सकें नेक्स्ट आपका DNA in RNA segment tagged with radioactive molecule is called DNA or RNA segment tagged with radioactive molecule क्या कहलाते हैं उसको probe कहते हैं जो DNA in RNA segment tagged with DNA molecule is called probe नेक्स्ट है आपका genetically engineering has been successfully used for producing genetically engineering का use किसके लिए किया गया था successfully transgenic mice for testing safety और polio vaccine before using human being ये क्या है बात आपकी बिल्कुल ठीक है आपका option क्या हो जाएगा कि किसलिए किया गया है ट्रांसजनिक माइस में ताकि जो पोलियों की जो medicine मनाई थी उसकी safety testing हो सके माइस के ऊपर next है an improved variety of transgenic बास्मती rice जो बास्मती rice है बास्मती जो चावल है वो जो इंप्रूब किया गया था उसको उसमें क्या quality थी it gives high yield interest in vitamin A इसकी पैदावार ज्यादा है और इसमें क्या होता है vitamin A होता है जो आपकी आखों के लिए eyesight के लिए बहुत अच्छा होता है next है आपका the bacterium bacillus therogenesis is widely used in contemporary biology is N कि जो bacillus therogenesis है इसका यूज किसले के जाता है बैक्टिरिया जो है bee detoxing जो इससे निकाला जाता है उसको insecticide के तौर पर यूज के जाता है ताकि insect को खतम किया जा सके अभी आपने एक question पड़ा था इसके लिए तो बैसे इस त्रूज इससे से जो bee detoxing बना जाता है उसका यूज किया जाता है insecticide के तौर पर what is true about bee detoxing की bee detoxing के बारे में कौन सी बात ठीक है यह करायादा inactive pro toxin gets converted into active form in the insect gut बिल्गुल ठीक है कि वैसे तो यह क्या है harmful नहीं होता लेकिन जब इंसेक्ट इसको ingest कर लेते हैं तो उनके गट में क्या है यह inactive form से किसमें गट हो जाता है active form में और उसकी सेल में क्या है यह पूर कर देता है जब सेल आपसे breast हो जाती है उसकी intestinal cell तो क्या है खतम हो जाते हैं डाइट हो जाते हैं तो आपका option क्या हो जाएगा यहाँ पर फर्स्ट option यहाँ पर ही ठीक है नेक्स्ट है आपका जो रोजी काओ जो ट्रांजेनिक काओ यूज तो ब्रडियूस टाइप ऑफ मिल्क विच है फॉलोविंग करेक्टर एक्सेप्ट यह जाते हैं जो ट्रांजेनिक काओ जो बनाई थी रोजी उसके मिल्क में तीनों करेक्टर होते हैं तो यूज ऑफ बायो पाइरेशी कहते हैं कि बिना परमीशन के यूज पर फॉपर आप्राइज़ाशन प्रॉम्डा कंट्री और पीपल कंसर्ड विदाउट कंपेंसेटरी इस गार्ल उसको क्या कहेंगे हैं बायो पाइरेशी कहते हैं कि बिना परमीशन के यूज करना और फिर उसके लिए क्या है पेमेंट जो कंपेंसेटरी पेमेंट है उसके बनागर किसी के उसको हम यूज करते हैं तो वहाँ पे उसको क्या कहते हैं बायो पाइरेशी कहते हैं कौन सा है जो इसमें इनकरेक्ट है सिपेसिफिक बिट्री टॉक्सिन जीन है विन आशिट फ्रॉम बैसिलस थियोजनिस से यह क्या है आपका मेलोडिक गईन इनकोगनेटा डाज नॉट इनफेक्ट दार रूट ऑप तवाक प्लांट यह गलत है क्योंकि यह तवाक प्लांट क ग्लिट को अफेक्ट करता है तो यहीं प्लाइटा आपका क्या हो जाएगा यह क्या हो जाएगा इसका आपका ठीक हो जाएगा तो आट कि आजसे का इसका सेकेंड नेक्स्ट आपका अरिनएट जो है is a mechanism to silence gene with the help of RNA interference mechanism है कौन से उसमें किया जाता है इसका double stranded DNA किसमें double stranded DNA नेक्स्ट है तू प्रोटेक्ट तौवयको प्लांट अगेंस्ट मेलोडगाइन इनकोगनिटा यूजिंग RNA नेमेटोर्ड से पैसलिक जीन वर इंडरीज इन प्लांट यूजिंग कौन से किसके द्वारा किया जाता है उसको ठीक करने के लिए एग्रोबेक्टियम प्रोटेशन की हेल्प से प्रोटेशन आपको रिपीट हुआ है पर्मनेंट के और आप एडिए डेशिंसी कुड़ भी कैसा हो सकता है कि जो अड्ली एंडरी स्टेज है उसी में जीन को ट्रांसपर करके तो आपको क्या है यहां पर इंट्रोटेक्शन और जीन आइसलेट प्रोटेशन आपको ठीक हो जाएगा नेक्स्ट है पॉलीमरी चेंड रेक्शन इस नोट यूजड नोट यूजड इन किसमें यूजड इसका नहीं किया जाता है कंपरमेट्री प्रजेंस और डूरिंग अर्ली इंफेक्शन आइडिनिफिकेशन आपका गलत है नेक्स्ट टु टेस्ट दा सेफ्टी औव फॉलीू वटशीन दा ऑवनिजल यूजड अज ट्रसम एक्शन ये किरा है की पॉलियो के वैक्शीन के लिए जो ऑनिजब का यूजड गया था उसकेPI के लिए क्टेस्टिग के लिए तो क्या था माइस विच प्रोटीन है ज़ प्रिडूजड जणरेटिंग ट्रांजनिक सीफ थी यह कराया उसमें इस उजबी प्रेश्मेंट थेरेपर इंडिविजल एक्रिस की प्रॉम्प एमपी सेमा से बचाने के लिए उसमें क्या था विच प्रोटीन वा प्रिडूजड तो कौन से मिन और इसके मिलके में क्या होता है ट्राइजनिक काव जो रोजी थी 2.4 ग्राम पर लीटर प्रोटीन इस जेनेटिकली इंजिनेर्ड माइक्रो और्नेम यूज सेक्सेशपुली इन बायो रेमेडेशन ओफ ओईल सिपिल इस तो कौन सा है इसमें आपका जेनेटिकली इंजिनेर्ड माइक्रो और्नेजम यू सेक्सेशपुली इन बायो रिडिमेशन ओफ ओईल सिपिल इस दा सिपिसी ओफ कौन सा हो जाएगा पर यहां पर सुडो मॉनास सुडो मॉनास पोटिडा नेक्स्ट आपका विच काइंड ओफ थरेपी वाज गिवन इन नाइंटीन नाइंटी टू ए फोर इयर ओड गर्ल विद एडिमेशन डिमेश डेफिशेंसी तो यह कोशना अभी कई बार रिपीट हो चुका है तो कौन से थरेपी होती है वो जीन यूज किया गया था इस फोर इयर ओल्ड गर्ल को ठीक करने के लिए इसमें कौन से डिसीज थी एडिए डेफिशेंसी अडिमेश डेफिशेंसी डिसेज नेक्स्ट है आपका टू पॉलिफेप्टाइड ऑफ हुमन इंसुलेन आर लिंक्ट तो यह आपकी हुमन इंसुलेन क आपको दिख जाएगा इंसृलेन वाले टॉपिक में नेक्सर पार्ट तो मेको प्लांट इस इंफेक्टिट बाई इनफेक्टिड बाई मिलोटी गयें इनकॉगनिटा की कौन सा पार्ट है जो तवबाटी इनकोगनिटा की द्वारा कौन सा होता है रूट तो यह रूट को क्या करता है, इंफेक्ट करता है और इसको ठीक करने के लिए वेक्टिरियम यूज कर आता है, एग्रो बैक्टिरियम ट्यूमिफेशियन नेच्ट आपका गोल्डन राइस गोल्डन राइस is a genetically modified crop where the incorporated gene is meant for मतलब यह जो बनाय गया था गोलन राइस किसके लिए विटामिन A जो आपके बिलाइडनेस को भी ठीक कर सकता है आपकी आई साइट के लिए बड़ा हेलफुल होता है इन विटी कॉटन तो बिटी टॉक्सिन प्रजेंट इन प्लांट टिस्यू एज ब्रो टॉक्सिन इज कनवर्टिड इन टू एक्टिव टॉक्सिन डिव टू यह कराए कि पहले तो जो बिट टॉक्सिन है इन एक्टिव रहता है लेकिन बाद में यह इन एक्टिव से एक्टिव कैसे करवट हो जाता है जब यह गट में जाता है तो वहाँ पे alkaline pH की वज़े से it convert into active form और यह उस इंसेक्ट को खतम कर देता है kill कर देता है The process of RNA interference RNA has been used in the development of plant resistant 2 तो RNA जो है इसका यूज किया गया कौन से plant के development के लिए नेमेटोड किसके लिए नेमेटोड नेमेटोड के लिए maximum number of existing transgenic animal जो बनाए जाते हैं जिनके gene को manipulate किया जाता है तो कौन है जिसका सब ज़्यादा यूज किया जाता है transgenic animal के लिए के तोब पे mice mice का सब ज़्यादा यूज किया जाता है next है आपका identify the incorrectly matched pair हमें incorrectly matched pair को find करना है humulin फर्स्ट थेरेबेटिक rdna प्रोडक्ट एप्रूफ ओर दा हुमन यूज बिल्कुल ठीक है आरेन आई silencing of mRNA with help of ds डवर्स्टेंड आरेन ये भी ओके है रोजी transgenic sheep producing alpha 1 anti-tripsion गलत है क्योंकि रोजी जो मिल्क है में क्या होता है रोजी काउके में alpha 1-lect उसमें क्या होता है लेक्टो एल्विन होता है तो quality को देखना है आपको question की quality क्या है थोड़ी वह disturbance है उसके लिए आप उस पर धियान ना दे enzyme required for polymer chain reaction कौन से enzyme जो polymer chain reaction के लिए कि यूज किया जाता है tag polymerase इसको इसमें से निकाला था thermos aquaticus में से फिर question है आपका next tumor inducing plasmid use in producing transgenic plant is that कि जो tumor inducing plasmid using producing transgenic plant तो transgenic plant में कौन है जिसका यूज के जाता है agrobacterium tumiphasian का और tobacco plant में disease होती है उसको ठीक करने के लिए उसका agrobacterium tumiphasian का एक gene inject करने के लिए तो ये सारे question जो है आपने इस वीडियो में आपके में पड़े हैं तो ये सारे question आपके previous year के exam में आ चुके हैं तो इसी तरह वीडियो के साथ चैनल के साथ जुड़े रहना ताकि मैं आपको आपकी प्रफिशन में help कर सकूँ Thank you very much